सलाव अलेकूं डियों स्टूडेंट जैसे के चैप्टा 19 यह हमारी स्टेटिस की लास्ट रुवीजन है ठीक है जिसमें हम काई स्केर की रुवीजन करेंगे ठीक है काई स्केर है कि इसकी प्रॉपर्टीज देखते हैं अगर हम काई स्केर के डाइगराम बनाएं तो काई के स्केर के डाइगराम एक पॉसिटिवली स्क्यू डिस्टिब करता है यह काई स्केर के रहें जोती है यानि कि यहां से 0 से यह औरीजन से मूफ कर रहा होता है और positive is q direction में यह जा रहा होता है ठीक है तो यह हमारे पास काई स्केर होती है इट इस उस टेस्स काई स्केर यूज को कहते हैं population variance देखें अभी तक हमने population mean को test किया difference of two population mean को test किया था फिर population proportion को test किया और difference of two population proportion को test किया हमने कभी भी standard deviation या variance को test नहीं किया था तो standard deviation और variance को जो test करना है वो हम काई स्केर से करते हैं यह कैसे करते हैं हमारे इस लेबस में नहीं लेकिन property पढ़ लिया ठीक है जो हम question solve करेंगे second independence किसी भी चीज़ के independence को यानि कि हमने quality को test करना है तो हम क्या करेंगे attributes को हमने test करना है तो हम का भी परोडिक्ट ले लें किया हम ने एक प्रोडिक्ट लाउंच की क्या fashion का product के ओपर कोई यह नहीं है fashion की ़ज़ास हमने का कपड़ों का fashion है क्या fashion की वइश से लोग garments हैं, kपड़े हैं, वो बहुत ज़ा sell हो रहे हैं, हमने कहा इसके पीचे reason क्या है, हम जाना चाहते हैं, हमने कहा क्या लोग पास पैसे ज्याद हैं, या fashion market में बहुत आगे उस चीज़ का, तो इस चीज़ को हमने देखना होता है, तो अगर हमारी जो sell increase हो रही है, फैशन की वज़ा से हो रही है, इस में जो sell है, वो depend कर रही है, फैशन के उपर, तो यहां पर क्या हो जाएगा, यह depend कर रही है, फैशन के उपर, तो फैशन यहां पर क्या हो जाएगा, हमारे लिए depend कर रहा है, फिर हमने कहा, कि fashion हो या ना हो, लोग च चीज़ें खरीद रहे हैं तो हम कहेंगे फैशन इंडिपेंडेंडेंट है। सेम इदा केस के बच्चे ने जिद की माबाप से के बही मुझे मुझे मुबाइल लेकर दो। तो माबाप ने सोचा अगर इसको मुबाइल ले दिया क्या पता है यह पढ़े ना। इस पढ़ाई में अच्छा खासा चल रहा है मुबाइल के वज़े से गेम में लग कर हो सकता है इसके पढ़ाई कमजूर हो जाए। तो हम चख करेंगे छे माबाद कि इसकी पढ़ाई पर क्या फरक आया। ठीक है? तो आजीम करें चे माबाद पेरेंट ने कौन सा टेस्स लगाना है पेरेंट का है सके टेस्स लगाएंगे और चक करेंगे कि मुबाइल का होना पढ़ाई के लिए इंडिपैंडेंट है या डिपैंडेंट है यह अगर पढ़ाई ख़रक पढ़ा तो इसका मतलब इंडिपेंडेंडेंसी को चाग करने के लिए या ब चीजंग की क्वालिटी एट्रीब tumor यह पाजिटिव के डिस्टिबूआर जैसे चाग क्ला कोई हैं आगर यह पाजिटिव良 डिस्टिबूआरा जैसे तो तो आपको बता है कि यहां पर mod होता है और mod के बिलकुल साथ यहां पर median होता है और median के यहां पर mean होता है तो देखे mean origin से सबसे ज़दा दूर है तो mean greater है तो mean greater than median greater than mod होगा ठीक है एरिया under the curve is 1 यहां पर टोटल area 1 होता है परसेंट टेमें बात करें 100% area is measured from right tail बसी यही बात जाज़ करें जो area measure करूँगा मैं यह यह right side है तो इस तरफ area measure करूँगा यह क्यों यूज करता हूँ जब मैंने population variance को calculate करना हो फिल हमने calculate करना नहीं है तो यह area के ओपर बात हम नहीं करेंगे बस ही याद रख लिजेगा काई स्केर range from zero to plus infinite काई स्केर की range होती है ठीक हो गया नेक्स चलते हैं काई स्केर में जो हमने null और alternate hypothesis सेट करने है वो यह क्या null hypothesis क्या है वो कहेगा two attributes are independent null hypothesis हमने यह कहा बच्चे ने यह कहा बच्चे के बस mobile आया बच्चे ने कहा parents भी करना करें mobile के होते हुए पढ़ाई पर कोई फरक मैं नहीं आने दूँगा यहनिके बच्चे ने कहा बच्चे का एक claim था child का एक claim था कि mobile के होते हुए पढ़ाई पर कोई fact नहीं आता यहनिके बच्चे ने कहा कि मैं independent हूँ मुबाइल मेरे लिए independent है ठीक है independent का मतलब है कि not association not association mean कि मुझे कोई फरक नहीं पड़ता association mean familiarity होती है relationship होता है ठीक है यानि कि effectiveness होती है independent mean not associated h1 जो होगा आपको पता है h0 का reverse होगा parent ने test apply किया काइस किया ठीक है तो parent क्या करेंगे कियेंगे two attributes are not independent यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर not का वड़ी मिस्ज़रा लिए वो खुद से लिए not independent not independent का मतलब है dependent parent को ख़चा है कि नहीं नहीं बच्चे mobile बच्चे के लिए independent है dependent है तो parent क्या कियेंगे parent जो है alternate के तोर पर काम कर रहे होंगे तो parent कह रहे होँगे नहीं नहीं mobile इंड़ीपंडनी है mobile dependent है हमें लगता है इस mobile के वज़ए से इसके पढ़ाई खराब होनी होनी है यानि कि वो parent ही कहिए mobile में और पढ़ाई में कोई ना कोई association है पढ़ाई में और mobile में कोई ना कोई तालू Michaels होगा इस वाले bracket को बाद में sum करेंगे तो ठीटा करते है observed frequency आपको बता है observed frequency हमेशा question में given होती है expected frequency यह हमने find करनी होती है और बस इसी को find करना थोड़ सा difficult है तो बागी calculation आसा आने rejection region कैसे बनेगा जैसे कि मैंने आपको आज shortcut से कहा था hypothesis में जैसे कि मैंने का था अगर जी calculated greater हुआ जी टेबल से तो हम reject करेंगे h0 को बिल्कुल ऐसा ही है rejection region यानि कि we reject h0 हम h0 को reject करेंगे अगर chi square calculated greater i chi square table से यह जो alpha है alpha के साथ नज़र आ रहा होगा आपको alpha तो इसमें आगे न risk level यानि कि level of significance यह जो c minus 1 और r minus 1 ने यह degree of freedom है degree of freedom है और यह degree of freedom आपको पता है help करता है हमें chi square की value table से ढूंडने के लिए तो degree of freedom हमें दो जगा पढ़ा एक chi square में और एक t distribution में n minus 1 दो जगा degree of freedom हालता है ठीक है जी तो conclusion क्या अगर chi square fall करेगा rejection region में तो हम क्या करेंगे h naught reject otherwise h naught को हम accept कर लेंगे अब मैं सिखाता हूँ कि ये e जो है expected frequency है कैसे find करेंगे इसको find करेंगे हैं हम जारा चार तरीके बना लिए type of question one way test one way test का मतलब होता है कि कोई एक row आजा है या कोई एक column आजा है तो उसमें e कैसे find करेंगे करेंगे कि observed frequency का average ले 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 देखो mean of observed observed frequency का average ले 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 लेंगे answer आजाएगा अगर two way test है two way test का मतलब है कि आखे पास one row या one column ना है इसके लिए कोई भी order आजा है तीन row तीन column आजा है दो row पांच column आजा है तीन row दो column आजा है तो e कैसे find करेंगे जितनी भी rows होंगी उसका total कर लेंगे column का total कर लेंगे उनको divide कर देंगे grand total से आप पर यह बता हिया अगर proportional test आजा है proportional test mean अगर अगर probability आजा तो e कैसे find करते हैं जो total sample होगा उसको multiply कर देंगे given यह probability question में 2 by 2 का आजाए 2 by 2 order आजाए इस 2 by 2 order को हम find करेंगे उसका formula यह होगा अच्छा e इसका जो e है 2 by 2 e e हम इसी तरह find करेंगे e का कोई मसला नहीं है अगर 2 by 2 यानि का 2 rows और 2 column आजाए तो हम क्या करेंगे हमारा formula जो काई स्केर का है वो थोड़ा सा बदल जाएगा तो देखें काई स्केर हो फॉर्मल था ठीटा माइनस ही होल स्केर लेकिन यहां पर एक adjustment आएगी 0.5 की तो अगर 2 by 2 दो rows और 2 column है तो माइनस 0.5 को adjust करके हम क्या करेंगे काई स्केर की value find करेंगे सही हो क्या है? अब लेट स्टार्ट दी क्वेश्चिन फर्स क्वेश्चिन यह है उसने का दा पर्सनेल मैनिजर ऑफ अफ फॉर्म इस कंसर्ण अबावट एपसंटीजियम हम देखते है कितने लोग एपसंटीज हुए एपसंट हुए हमने देखा छे दिने में कितने लोग एपसंटीज हुए ठीक है तो question हमारे पास यह आगया अब यह further question है what is the expected frequency आपका पता है expected frequency कोई होता है हाँ हमने का expected frequency तो यह होता है अब देखें order चेक करें कोई सा test लगना है one way two way proportional probability क्या given है हमने का probability given कोई नहीं है तो यहां पर देखें एक row है यह देखें यह एक row है और छे कॉलम है एक दो तीन चार पांच छे एक row है छे कॉलम है यह निकि तो one way test है यह तो one way test वाली example आगई अगर one way test है तो यह ए expected frequency यह कैसे आएगी observed का average ले ले लो तो यह observed है 12 प्लस 9 प्लस 11 प्लस 10 प्लस 9 प्लस जो भी आएगा उसका average ले लो तो सबको ज़रा plus करें 12 प्लस 9 प्लस 11 प्लस 10 प्लस 9 प्लस 9 प्लस 9 तो आंसर आगया 60 तो देखें हमने कहा कि expected frequency क्या होगी यह जो observed है ना यह हमने यह ठीटा observed ही यह observed value की कि कि Monday को 6 लोग 12 लोग absent थे Tuesday वाल दिन 9 लोग absent थे तो formula क्या होता है observed का average ले लो तो formula summation theta over n तो summation theta कितना 60 number of days n कितना 6 तो answer आगया 10 यह expected frequency आगया फिर कहता है how many degree of freedom इसमें degree of freedom क्या हो को पता है का इसके करें degree of freedom का formula क्या होता है यह degree of freedom है यह देखें c-1 r-1 तो देखें degree of freedom हो गया c-1 multiply by r-1 column कितने है 6 column है तो 6-1 row कितनी है एक row है तो 1-1 तो 1-1 जीरो हो गया अब 0 को multiply नहीं करवाना आपने मतलब 6-1 5 हो गया और यहां से 0 होगा तो 0 को से multiply करवाना सिर्फ यह लिखना 5 है तो अपने का 5 degree of freedom है got it फिर यह कह रहा है कि what is the chi-scale value at 1% 1% पर chi-scale की value क्या है तो chi-scale की value कैसे आती है यह का-scale की value इस तरह आती है जरह यहां से अगर मैं rush कम करूँ तो का-scale की value कैसे आती है यह देखें का-scale की value ऐसी आती है का-scale की value ऐसी आती है तो का-scale alpha alpha क्यों तो column minus 1 row minus 1 तो chi-scale alpha तो जब मुझे का-scale की value देखनी है तो का-scale की value के लिए मैं find करूँगा यहां पर देख लेते है का-scale का-scale की value तो का-scale की value कैसे आती है alpha c minus 1 और minus 1 यहां से का-scale की value हो जाएगी alpha कितने है level of significance 1% तो 1% mean 0.01 column कितने है 6 6 minus 1 row कितने है 1 minus 1 तो 0.01 6 minus 1 5 यह ज़ेगा 0 यह 0 कर दो ignore तो यानि के का-scale के table में जाओ 0.01 को 5 में देखो जरा तो let's see यह का-scale के table में चले गया है यह का-scale का-scale का पता 0 से लेके यह positive positively infinite जा रहा है ठीक ठीक तो हमारे पास था का-scale 0.01 यह देखें 0.01 को 5 में देखना है तो 0.01 कहा है यह degree of freedom है यह range है तो देखें आपको मैंने कहा था जब का-scale को read करना है तो देखें हमने right to left करना है तो देखें 0.005 फिर 0.1 बढ़ती value जा रहे हैं बढ़ती value जा रहे हैं बढ़ती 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 यह 99 पर आगी यानि कि right to left हम table read कर रहे होते हैं तो यह जो property पढ़ाई थी आपको यह वाली अरिया इस measured from right tail यानि कि area मेर करते हैं हम यहां से इस तरफ तो काई स्केर का table देखें यह देखें वैल्यूस हम इस तरफ move कर रही है हमारी सारी value यह देखें सारी values इस तरफ move कर रही है ठीक होगी जी लाकिन मुझे क्या value चाहिए अपनी जो desire value चाहिए calculation के लिए वो मुझे चाहिए मुझे degree of freedom 5 है और उसको कहान दिखना है 0.1 में तो यह degree of freedom 5 है 0.1 0.1 0.1 यह आगया 9.236 तो क्या अंसर आगया 9.236 तो आगया 9.236 तो यह आगया 9.236 तो यह आगया 9.236 तो यहां पर मैंने लिख दिया और what is the value में पस आगया value आगया 9.1 परसंट 1 परसंट में sorry 1 परसंट में 0.01 यह तो 0.01 ठीक है 0.01 तो 0.01 यह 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 तो 0.01 यह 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 तो 0.01 है 0.01 यह यह अंसर आया यह 15.086 15.086 तो values आगया 15.086 तो यह में पस answer आगया ठीक है तो 15.086 तो यह आगया में पस 15.086 तो यहां पर हमें 15.086 तो यह बह। 15.086 ठीक जरीक है ठीक है value find करो तो मुझे kiais square की value find करनी है तो kiais square की value find करनी के लिए क्लिए मैं क्या करूंगा हम वता kiais square की value चाहिए तो यहां पर अज़ेग sudah यहां पर आज़ेगे फिर kiais square की value मैं पसा जाजेगी तो theta में परस क्या है check out 12, 9, 11 12, 9, 11 12, 9, 11 12, 9, 11 फिर 10, 9, 9 10, 9, 9 ठीक है क्या और ठीटा E क्या है E observed frequency में बस लिखन 10 आई थी तो E में बस 10 आगया तो 10 अब मुझे काई स्केर find करने है काई स्केर का फॉर्मूला क्या होता है ठीटा माइनिस E all square divided by E फिर सबका sum तो क्या करूँगा ठीटा माइनिस E करूँगा यानि ठीटा में से E माइनिस करूँगा फिर स्केर करूँगा उसको divide कर दूँगा E से ठीक है तो 12 माइनिस 10 करूँगा इसके लिए solve करते है 12 माइनिस 10 किया तो 2 आगा 2 का square 4 4 divided by E answer आगया 0.4 यहांपर आगया 0.4 बस सारी calculation ठीटा माइनिस E 1 का square 1 1 divided by 10 0.1 तो 0.1 आगया तो यहांपर भी 0.1 आगया यहांपर 0 आगया 9 और 10 है 9 और 10 जिरो पाइंट 1 आगया 9 और 10 है 0.1 आगया सबको सम कर ला 0.4 प्लेस 0.1 प्लेस 0.1 प्लेस 0.1 प्लेस 0.1 प्लेस 0.8 ठीक है तो 0.8 आगया तो काइट अगया Sorry फिर चक करूँ इस नल है पोथेसिस इस रिजक्टिदू अरे हिए रिजक्टिदalinel या इस रिजक्ट हीर है या सेप्ट हीरा रहा है हमने कच्चक कर ले था हमने का फॉर्मिलह होता है कि chi-square calculated greater हुआ chi-square table से तो reject हो जगा calculated कितना है 0.8 और chi-square table का कितना है था 5 table से कितना है था यह है sorry 15 15.086 तो 15.086 तो देखें यह greater नहीं है less है अगर less है तो हम कहेंगे h0 is accepted तो हम क्या करेंगे h0 को accept करेंगे तो check करें तो हमने का we accept h0 हम h0 को accept करते हैं तो इस तरह से यह one way test के different question इस तरह से आ सकते हैं असल में सारा procedure है मतलब अगर मुझे end तक कहुंचना है तो मुझे पहला, दूसरा, तीसरा, चौता, अब सारे procedure परफॉर्म करने पढ़ेंगे हैं लेकिन आई के अब यह अलग-अलग question भी पूछ लेता है ठीक है, question 2 देखते हैं question 2 में सबसे फ़ले देखें कि आपके पास one way test है, two way test है या two by two contingency test है या probability आ रही है तो मैंने देखा कि एक, दो, तीन यानि के, दो रो देखें, मेरे पास दो रोस है, एक, दो, थीन और दो रोज है तीन column है तो मैंने रहे हैं two by three चल रहा है order अगर ये two by three चल दा है तो मैंने कह, ये two way test है अगर two way test है तो मैंने के two way test میں Two way test में E कैसे find करेंगे है E कैसे find करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले find करते हैं E, तो यहाँ पर आजेगे में यह पास theta, ठीक है, जो जुरूरी होता है calculate करना, फिर E calculate करना जुरूरी होता है, हमने कर जो मैं E calculate करूँगा, तो E calculate करने का मेरा procedure यह होता है, E इस तरह calculate करते है, rose का total, फिर column का total, उनको divide करते grand total से, ठीक है जी, तो इस तरह मेरा E बन जाता है, तो सबसे पहले मैं theta तो सरपजब लिखो ना, जो असान values हो, वो क्यों ना लिखो मैं, तो theta लिखते हैं, तो theta में हमारे पास जो values आएंगी, वो आएंगी, ठीटा में मापस values आजएगी, तो फैक्टरी है, उसने कहा, a manufacturing company produced two items, एक manufacturing company है, वो दो item produce कर रही है, a service carried out to determine the association between quality, उसने हमने चाक करना है, कि quality के दर्मियान association है या नहीं है, अगर association है, तो बताएं, independent है, अगर association है, तो dependent है, नहीं association तो independent है, ठीक है, हमने कहा कि हमने 100 का sample extract किया, perform, 1% level of security friends के, whether there is an association between quality of item and the factory of produced item, उसने कहा कि हमने चक करना है, कि जो factory में जो items है, उन में quality में association है, या नहीं है, ठीक है, हमने देखना है, हमने कहा factory A, हमने देखना कि factory A की product से ही बन रही है, अगर factory A की product से ही हुई, हमने कहा factory A से product बनाएंगे, और अगर factory B की product से ही हुई, तो हमने कहा factory B की product से बनाएंगे, या हम दोनों factory की quality of products combine चक करना चाहा है, ठीक है, तो हमने यह देखना है, कि there is an association between the quality of items and the factory that produce them, हम देखना है कि किस factory के quality कितनी अच्छी है, तो तीन तरह की quality आगे है, unsatisfactory, satisfactory और good quality, फिर factory B की unsatisfactory 34 है, satisfactory 27, good quality 15 है, ठीक है, अब हमने क्या करना है, इसको solve करने के लिए, इसको solve करने के लिए, सबसे पहले मैंने observed frequency लिख लेनी है, ठीक है, तो observed frequency के लिए, तो यहां से मैंने लिख लेना है, तीन तरह की मेरे पास, यहां से factory A, factory की तीन categories आजाएंगे, तो 8, 25, 21, तो यहां से मैंने यह लिख लेना है, 8, 25, 21, 8, 25, 21, फिर factory B की, 4, 27, 15, 4, 27, 15, अब मुझे E बनाना है, अब होता है E कैसे बनेगा, E का formula रो का total, column का total और grand total, अब रो का total क्या है, unsatisfactory का, 12, 27 और 25, 52, 21 और 15, 36, अब column का total करो, और यह वाला जो है, यह वाला, यह grand total होता है, 8, 25, 21, 8, 25, 21, 54 और गया, 4, 27, 4, 27, 15, 46 और गया, and the grand total is, यह grand total क्या है, grand total चाहिए, 100 आना चाहिए, 100 आना चाहिए, 100 क्यों होना चाहिए, क्यों होगी है, हम भी बताए था 100, 100 कहीं, और sample of 100, 100 का sample यह, तो grand total 100 है, 12, 52, 36, इनको भी मैं sum up करूँआ, तो 100 बनेगा, तो 100 इस grand total, ठीक है, तो सबसे पहले मैं देखना है, कि जो 8 है, इसकी expected frequency कितनी 8, तो 8 के expected frequency कैसे चेक करूँगा, formula यह होता है, E find करनेगा, कि row का total, column का total, और grand total, तो E देखें, E जो है ना, जब मैंने E इस 8 के लिए, इस 8 के लिए, इसकी expected frequency देखनी, यानि कि इस 8 का जब मैंने E देखना है, तो जखोँगा, इसका row का total क्या है, 54, तो क्या करूँगा, 54, इसके column का total क्या है, 12, तो कर दूँगा, multiple by 12, grand total कितना है, 100, तो यह इसकी expected frequency आ जगी, तो चेक करें क्या आ रहा है, 54, multiple by 12, divide by 100, तो आंसर आता है, 6.48, आंसर आता है, 6.48, तो यहां पर मैंने लिख दिया, 6.48, अब 25 के लिए चेक करो, 25 कहा है, 25 के expected frequency, यह 25, इसके expected frequency क्या है, इसको नहीं लिखना, इसका row का total कितना है, 54, 54, इसके column का total कितना है, 52, 52, grant order कितना है, 100, यह 100 आ जेगा इस तरह, तो यह 25 की, तो यह expected frequency इस तरह आ जेगे है, पस E आ जेगा, तो E कितना आ जेगा दिखते हैं, 54, और यहां पर आ जेगा, 52, तो आंसर आ जेगा, 28.08, तो आ जेगा, 28.08, तो आ गया, और 28.08, अब 21 के लिए चक करते हैं, यह 21 है, तो इसकी row का total कितना है, 54, column का total कितना है, 36, grand total कितना है, 100, तो 21 का E कितना आ जेगा, 54, 36, तो आंसर आ गया, 19.44, यह 19.44 यह 19.44 आ गया, ठीक है, तो, 19.44, अब रह गया, इस 4 के लिए, 4 के लिए, यह 4 है, यह 4 है, तो इसको चक करने के लिए, हमने देखना है, कि row का total किया है, और इसके column का total किया, तो row का total, यह 4 जो है, इसकी row का total किया, 46, तो 46, इसके column कितना है, 12, divided by 100, तो यहां से यह, expected frequency आजेगी, ठीक है जिए, तो, multiple over 12, तो answer आजेगा इसका, 5.52, 5.52, तो 5.52 आजेगा, 5.52, अब 27, यह 27, row का total कितना है, 46, column का total कितना है, 52, grand total कितना है, 100, तो, 52, 52, answer आजेगा, 23.92, तो यह आजेगा, 23.92, तो 23.92, तो 23.92, तो, अब रहागा, 15, तो 15, row कितना है, 46, column कितना है, 36, grand total, 100, answer is, 16.56, तो answer आजेगा, 16.56, 16.56, ठीक है, यह E बन गया, अब मुझे क्या है, chi square चाहिए न, तो chi square का formula क्या होता है, chi square form convolution, theta minus e whole square divided by e, तो अब मैं direct combine कर दूंगा, साथ से पिले theta में से, theta में से e minus करूंगा, फिर square करूंगा, उसको फिर गदारा e से divide करूंगा, और sum करता रहांगा, लखते हैं, let's see, values क्याती है, 8-6.48 उसका क्या मैंने, square divide कर दिया 6.48 से, तो answer आगया मेरे पास 0.35 6 5 यह answer आगया, next 25-28.08 square divided by e 8 answer आगया 0.3378 next square divided by 4 0.1252 next answer is 0.41 8 5 8-6 कर दिया 23.92 square किया answer is 0.3966 0.3966 answer is 0.14 4 9 70 तो यह total कर लें, सारों कर दिया सारों कर दिया प्लस 0.1252 0.4186 0.1470 0.1470 चरी answer आगया 1.7817 तो यह काई स्केर में पसा आगया जो मैंने calculate किया 0.1718 ठीक है तो 0.1718 आगया अब चक करते हैं independent है नहीं तो formula था कि काई स्केर calculated greater होगा काई स्केर table से तो यह alpha r-1 c-1 तो काई स्केर calculated कितना है 1.7817 तो alpha कितना में पस alpha देखें कितना है 1% तो 1% alpha में 0.01 रोज चक करें कितना है रोज रोज कितनी है एक दो दो रोज है तो 2 रोज है तो 2-1 किया column कितने है column एक दो तीन तीन column है तो 3-1 तो 0.01 2-1 1 3-1 2 तो इस 1 को ignore कर दें 2-1s are 2 कर दें 0 को multiply नहीं कर दें नहीं बात जाते हैं 0 को multiply नहीं कर वाते है अगर 2 आयता है तो 2-2s are 4 में देखता है तो 0.01 को 2 में देखने है तो 0.01 है का 0 यह 0.01 है इसको कहा देखने है इसको देखने है यह 2 है तो यह 2 है answer आ गया, 9.210, 9.210, तो 9.210 और यहां पर क्या है, 1.7817, तो देखिए, अगर यह लस है, तो हम कहेंगे, ह- not is accepted, ह- not accept है, अगर ह- not accept है, तो मैं क्योंगा, independent है, यानिके, not associated है, यानिके, factory A से production करवाएं, factory B से production करवाएं, कोई फरक नहीं है, ठीक है जी, तो मेरा डिसी नहीं आ गया, there is an association between, हमने कहा, नहीं, no association, no association, कोई association नहीं है, ठीक है जी, क्या association है, इसका जरा सोच लें जरा, H- not accept है, H- not accept है, अगर H- not accept हो, तो association होती है या नहीं होती, इसका पर देखें जरा, कहता है, अगर H- not है, होती है, तो हम कहेंगे, independent है, और कोई association नहीं है, ठीक है, तहीं बात याद रखनी है, तो H- not किया हुआ था हमारा, reject हुआ, accept हुआ था, अगर H- not accept है, हमने कहा, independent or not associated, next question देखते हैं, next question में सबसे पहले, जब काई square का question आएगा, आपको इस तरह टेबल बनाऊगा, टेबल में साथ से पहले, अपने order पिक करना आएगा, तो order चक करें, order आपने देखा, दो रोज दो column, 2 by 2, आपने जैसे देखे 2 by 2, आपने का यार इसका तो formula बदल जाएगा, जैंकर 2 by 2 में, काई square का formula क्या होता है, तो काई square का formula थोड़ सा बदल जाता है, वो यह होता है, के submission, modulus, theta minus e, minus करते हैं, 0.5, जो answer आएगा, उसका करते है, square, उसका करते है, square, फिर करते है, e से, divide, तो यह माँँआ पर answer आता है, यह हैंकर modulus का मतलए, जो minus values हैं, उसमें में प्लस में करते हूँगा, तो सबसे फिले theta check करते हैं, theta क्या absurd values क्या मेरे पास, absurd value male की, male और female देखना हमने, उसने का, हमने 50 student का survey किया, यह grand total आजएगा, grand total, short male and 32nd European language, के कौन European language को second language के तोर पर like करते हैं, carry out काई square test, 5% level of significance, determine whether there is an association between gender and language, कहता है, gender और language में कोई association है, या नहीं है, यानि के, for example, हमने का, जो male हैं, वो second European language को पसंद करते हैं, यह हमारा एक राय है, तो हम जहें चेक करते हैं, क्या हर वो जो male है, normally, क्या European को second language वे तोर पर पसंद करते हैं, या नहीं करते हैं, ठीक है, तो हमने इसको चेक करना है, हमने जखें क्या gender और language में, क्या कोई relationship है, for example, हमने का, जो male होती है, वो ज्यादा European language यूज़ कर रहे होते हैं, जो female है, वो नहीं करती, यानि के male का और language का relationship है, हमने चेक करना है, क्या gender का और language का तालुक है, या नहीं है, ठीक है, इसको चेक करने के लिए, तो हमने का theta क्यों है, male में 146, 146, 146, 146, और 822, 8 और 22, यह हमने आगया, observe, हमने का e, हमने का e आता है, row का total, column का total, grand total, ठीक है ठीक है, तो, अब मैं सब का इसका ज़रा total कर लेता हूँ, जब मैंने इसका total किया, total कुछ मेरे पास ही आगया, total, total, यहां पर आगया, grand total, column का total, column का total, 146, 20 आगया, 30 आगया, तो देखें, उसने का 50 student एक grand total था, तो 50 हमारे grand total आगया, और 28 आगया, यहां से 8 और 14, हमारे पास कितना आगया, 22 आगया, 22, 28, 50 हो गया, ठीक है, अब चल चक करते हैं, इस 14, इस 14 का e निकालना है, तो कैसे, इसका row कितना है, इसका row कितना है, 20, column कितना है, 22, divided by grand total कितना है, 50, तो देखें, e कितना है, मेरे पास, e यह आगया, 8.8, 8.8, तो चक करें, 8.8 आगया, तो इसका आगया, 8.8, अब 6 का चक करते हैं, यह 6, row कितना है, 20, column कितना है, 28, grand total, 50, 28, 28 था, तो 28 का अंसर आजेगा, 11.2, 11.2, तो 11.2 आगया, 11.2, इस 8 के चेक करें, ज़रा, 8, row का total कितना है, 30, column 22, column 22, grand total 50, 50, 50 आगया, तो 30, 50, 22, answer is 13.2, तो आजेगा, 13.2, तो 13.2, 22 के लिए चक करें, रो कितना है, 30, column कितना है, 28, grand total कितना है, 50, 30, 50, 28, answer आगया, 16.8, 16.8, तो 16.8 यहां पर आगया, 16.8, ठीक हो गया, clear, क्योंकि 2 by 2 contingency है, तो contingency आगया, तो 0.5 adjust होगा, तो अब जो यह निकालना है, वो इस तरह निकालना है, कि सबसे पहले आपने, मैं एक demo को तोर पर लिख रहा हूँ, 14 में से माइनस कर दो, 8.8, जो भी answer आएगा, उस में से फर्दर माइनस करो, 0.5, यह जो answer आएगा, इसका करो square, वो जो answer आएगा, दोबारा e से minus divide करो, 8.8, तो यह इस तरह से कुछ final answer आपका आएगा, ठीक, तो मैं इस सारे को direct solve कर रहा हूँ, 14 माइनस 8.8, ठीक है, बहाँ याद रखनी है, हमेशा यहाँ पर positive value रखनी है, negative रहना रखना है, वाना negative और यह minus आप प्लस कर बैठेंगे जलती से, तो model यहाँ पर, इसलिए इसका हमेशा, जब 6 minus नहीं किजेगा, आपने जब second value लिखनी होगी, क्योंकि आपने plus में values रखनी है, अब 11.2 minus 6, फिर minus 0.5, फिर whole square, divide by 11.2, इस तरह values लिखेगा, आपने यहाँ पर मेशा positive रखना है, वरना यह minus होगा, और यहाँ से यह minus होगा, प्लस होजेगा, तो calculation गलत होजागी, बस इस चीज़ का ख्यार रखेगा, तो 14 minus 8.8, 0.5 जो answer आया, उसके किया, square, divide कर दिए 8.8 से, तो answer आया मेरे पास, मेरा answer जो आया, वो आया, 2.51, next, 11.2 minus 6, जो answer आया, minus किया, 0.5, square किया, divide किया, e से, 11.2 से, answer आया, 1.97, अब सारे 2 decimal, अब 13 का पहले रखेगा, 13.2 minus 8, answer आया, minus 0.5, square, divided by 13.2, answer आया, 1.67, last 22, 22 minus 16.8, minus 0.5, square, divided by 16.8, answer is, 1.31, सब पर टोटल कर ले, तो 2.51, plus 1.97, plus 1.67, plus 1.31, तो answer आया, 7.46, तो formula होता है, काइस, केर, calculated, greater हो, काइस, केर, table, r minus 1, c minus 1, ठीक होती, तो calculated का answer आया, 7.46, तो यहां से देखें, alpha कितना है, तो alpha में यह वर कितना है, 5 percent, तो 5 percent mean, 0.05, दो रोज हैं, और दो ही column है, तो 0.05 को, 2 minus 1, 1, 2 minus 1, 1, तो 1, 1, 0.05 को चुपचाप 1 में देख लो, तो 0.05 को 1 में देखना है, यह 0.05 और यह 1 है, तो answer आदेगा, 3.841, 3.841, तो यह देखेंगे, ग्रेटर हो गया, जैसी ग्रेटर हो गया, हमने का, h not is rejected, हमने h not को reject कर दिया, तो हमने का, h not reject हो गया, ठीक है, अगर h not reject हो गया, अगर h not reject हो गया, तो बताएं, association है या नहीं है, अगर हमने बता ह not reject हो, तो हमने का, dependent है, यानि के, association बिल्कुल है, प्रचा करते हैं, उसने का, there is association between gender and language, कहता है, gender और language में relationship है, यानि के, हमने कहा, male, इस particular language को पसंद करते हैं, ठीक है, clear, last question रहा गया, probability का, कहता हमने, dice को, a dice, a dice का मतलबता है, single dice है, single dice है, हमारे बास, उसको 144 टाइम्स हमने क्या किया, task, roll किया, a dice was rolled 144 टाइम, हमने dice को 144 टाइम रोल किया, तो हमने देखा, face 1, तो face 1, 1 आया, 22 टाइम, उसके 2 आया, 2 नमबर आया, 23 मरतबा, 3 नमबर आया, 23 मरतबा, उसने का, what is the name of this table, काई स्क्राइब का जो भी टेबल होता है, उसको इसको cont 걸ुट होता है, बैसे बहुए वह हो, 1 बार 2 हो, 2 बार 2 हो, जो भी हो, produces a single-cal條, state the null hypothesis, इसका null hypothesis check करो, हमने का null hypothesis independent होता है, not associated होता है, तो हमने का null hypothesis independent होता है, what is the tabulated value, tabulated value किया ही है, आंसर आता है काई स्केर का ये तो tabulated value कैसे find करेंगा तो बड़ा असान तो tabulated values find करते हैं सबसे पहले तो tabulated values के लिए हम क्या करेंगे tabulated value के लिए column चाहिए मुझे ठीक है तो tabulated value के लिए मैं क्या करूँगा यहां पर ठीटा लिखूँगा और यहां पर अपना e लिखूँगा फिर यहां से calculate करूँगा तो ठीटा चेक करेंगे बस क्या 22, 23, 27 22, 23, 27 फिर 25, 26, 21 25, 26, 21 इचाहिए ना अब देखें मैं पस probability given कर रहा है 8 dice को हमने 144 time rule किया है तो बताएं 1 आने की probability क्या हमने का 1 आने की probability जो है वो देख लें क्या आती है तो हमने का जो 1 आने की probability होगी वो 1 by 6 होगी 1 by 6 होगी क्योंकर एक dice को जितनी मर्जी मर्थवा 144 times क्या 1000 time भी आप toss कते रहें तो जब मैंने पहली बार dice को roll किया तो 1 आने की probability क्या है 1 by 6 तो इस 2 आने की probability क्या है 1 by 6 3 आने की probability क्या है 1 by 6 इसकी probability क्या 1 by 6 इसकी probability क्या 1 by 6 6 आने की probability क्या 1 by 6 तो इमें बाब probability आ गई तो देखें हमने का अगर probability given हो तो E कैसे multiply किया जाता है हमने का probability को sample से N से multiply करवा दो ठीक है तो यहां से e कैसे बनेगा, अगर मैं यहीं से e बनाना चाहूं, तो 22 multiply by 1 by 6, तो e कैसे आया हार एक का, 1 by 6, 1 by 6, 1 by 6, 1 by 6, और 1 by 6, 1 by 6, ठीक है जी, clear हो गया, तो यह, ओ सोरी, e यह नहीं आया माजरत, प्रोबिल्टी आई, अब मुझे e चाहिए, तो e यहां से होगा, theta multiply by given probabilities, ठीक है, तो e जब मैंने formula e का जो use करना है, तो e जो use करूँगा, तो a के पास, जो भी probabilities होगी, यह हमारे पास n है, तो probability 1 by 6 है, और n 22, तो e पहला वाला कैसे आ 1 by 6, तो जब हमारे पाद probability given होती है, तो हम n को given probability simple multiply कर वाते है, तो 22 multiply है, तो answer कितना आया मेरे पास, answer आया मेरे पास, 3.67, तो 3.67, next वाला e क्या आया, तो 23 को multiply कर वाते है, 23, 83.83, 3.83, next 27, 4.5, 4.5, next 25, 4.17, 4.17, next 26, 4.33, 4.33, next 21, 3.5, 3.5, total करें इसका, 3.67, plus 3.83, plus 4.5, plus 4.17, plus 4.33, plus 3.5, answer आगया 24, answer आगया 24, चेक करें कि उसने कहा, what is the tabulated value of chi-square, chi-square की tabulated value क्या है, तो chi-square के अब हमने अब tabulated value find करें, तो chi-square का formula क्या होता है, theta minus e whole square divided by e, और फिर सब का sum कर दो, ठीक है, तो चेक करें अब, और आए है, तो जो गया है, हम हम एम एमी एकज लुज बेस थे पर फफ़न करें, अगया झाए है, तो अधायाल करें, तो चेद स कंवड़ से है अच्छा जी, ओके, यहां से वापिस आएंदर हुआ, यह वाइलिर्स देखिएगा, जो यहां से हमने find किया, यह, यह वाला, सारा इसा, यह raise करते हैं, सारा वलता है, यह से नहीं होना, क्यूंकि फॉर्मॉला गलत अप्लाई हो गया, यह के लिए, ठीक है, तो यह actually देखिए, हमने find कैसे करना था, हमने का यह जब probabilities given हो, तो यह का फॉर्मॉला यह था, के sample, multiply by probability, ऐसी था, तो sample देखिए, हम आपर कितना है, 144 time, तो जो sample है मारे पास, 144 time, यहनिके n, फॉर्मॉला गता है, जब भी हमने e find करना है, n multiply by probability, तो n कितना है, 144, probability कितनी, 1 by 6, हर एक, 1 आने की probability, 2 आने की probability, 2 आने की probability, 1 by 6, तो पहले बला e क्या बनेगा, 144 multiply by 1 by 6, तो यह हमारे पास, इसकी probability बननी है, ठीक है, तो चेक करें इसको, तो 144 multiply by 1 divided by 6 करें, तो answer हैगा 24, तो इसका आज एक answer 24, तो जब इसका answer 24 आएगा, next, इसका e क्या आएगा, उसका भी यह होगा, 144 multiply by 1 divided by 6, उसका भी answer हैगा 24, यहनिके हर एक e का 24, 24 और 24 ही answer आएगा, अब यह theta है और यह e है, ठीक है, तो मैं इसको solve करूँगा, तो 20 minus 20, तो यह मेरे पाद पहला 0 आजएगा, फिर 23 minus 24, देखें इसका answer करता है, अब answer करें, अब सही answer आएगा, तो 23 minus 24, 1, 1 का square 1 होता है, तो 1 divided by 24 करूँगा, क्योंकि e मेरे हैं, तो answer आजएगा, 0.0417, फिर 27 minus 24, square divided by e कितना है, e तो 24 होता है, ठीक है, तो 0.375, फिर 25 minus 24, 1 आया, 1 का square 0.0417 यह आगया, फिर 26 और 24, 2, 2 का square 4, 4 divided by 24, 0.16 और 67, फिर 21 और 24, तो 0.375, ठीक है जी, तो यह मेरे पासा answer आगया, सबको जमा करें, 0.375 plus 0.0417 plus 0.1667 plus 0.375, तो answer आगया, 1, तक्रीबन 1 आता है, 1.0001, इसको 1 नहीं कंसीडर कर ले, तो यहां पर हमारे पासा answer आजएगा, 1, ठीक है, तो, what is the tabulated value of chi-square, तो chi-square के tabulated value, हमारे पास, यहां पर, किदर गया, 1 आता है, ठीक है, chi-square के value हमारे पास, यहां पर, sorry, यह 1 आगया, यह माज़रत, 22-24 किया, तो यहां से 2 आया, तो 2 का square 4 किया, divided by 24 किया, उसका answer आता है, 0.1667, तो इसमें यह add करें, plus 1.0001, तो answer आ गया, 1 point, answer आता है, 1.17, 1.17, तो answer आता है, 1.17, 1.17 हो, 1.17 हो, यह 1.18 हो, बात एक किया, तो यह हमारे पास calculated answer आ गया, chi-square का, पर इक अधार tabulated value किया है, तो tabulated value चेक करते हैं, तो tabulated value के लिए, हमने कहा, कि tabulated value find करने के लिए formula होता है, कि chi-square alpha, r-1, c-1, तो alpha कितने है, उसने नहीं बताया हुआ, अगर alpha unknown हम 5% use करते हैं, यानि कि 0.05, रोस कितने हैं, हमने कहा, एक row है, तो 1 हमने कर दिया, 1-1, column कितने हैं, 6 column हैं, तो 6-1, तो 0.05, 1-10, 6-15, तो इस 0 को ignore करो, यानि कर, 0.05 को 5 में देखना है, तो 0.05 को 5 में देखना है, तो 0.05 यह है, इसको 5 में देखना है, तो आया, 11.070, तो answer आया, 11.070, तो यह देखे, 11.070 आगया, फिर last में कह रहा है कि assess hypothesis for a dice is fair or not, fair का मतलब बता है independent, fair का मतलब बता है, independent, not associated, और independent, not associated कब होगा, जब H not हमारा accept होगा, अब H not accept हो रहा है यह reject हो रहा है, उसके लिए हमने कहा, काई square calculated greater होगा, काई square table से, तो H not reject होगा, otherwise accept होगा, तो calculated क्या था, 1.17, 1.17, table क्या था, 11.070, तो देखें, small है, यानि कि H not हमारा accept हो रहा है, अगर H not accept है, तो हमने का die fear है, तो देखें, हमारे result क्या आया, उसने कहा, कि H not हमारा क्या हो रहा है, यह देखें, H not is accepted, H not is accepted, अगर H not accepted है, तो हमने का die हमारी fear है, ठीक है, तो इस तरह से आप hypothesis काई square question के, काई square question solve कर सकते हैं, इस बात के जाए रहा है, ठीक है, some time calculation करते हैं, जैसे कि अभी last हमसे भी mistake होई, E गलत आगिया, तो मुझे फोरण से click होई, यह E गलत आगिया, कैसे मुझे पाता चल गया, कि E गलत जा रहा है, याद रखेगा, हमेशे जो observed value होती है, यह वो value होती है, जो normally हम actual observe करते हैं, expected frequency होती है, जो हमारा अंदाजा होता तो देखें, हमेशे जारके observed और expected हमेशे क्रीब क्रीब होंगा, अगर यह 22 है, तो expected भी 22 के आज पास होगी, यह देखें, 27 है, 25, और example चैप करवाता हूँ आपको, expected के observed, देखें, observed कितना 14, expected देखें, 8.8, 6, 11, 8, 13, 22, 16, क्रीब क्रीब values हैं, और चेक करें जड़ा, 8, 6, 25, 28, 21, 19, 4, 5, 27, 23, क्रीब क्रीब, 15, 16, क्रीब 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 values हैं, ठीक है, यह देखें, 12, 10, 9, 10, 11, 10, 10, 10, 9, 10, तो देखें, क्रीब क्रीब हैं, हमेशे जार रखेंगा, जब भी आपके पास observed of frequency, expected में, बहुत difference आ रहा है, समझ लीजिएगा, कि कोई नो किए हमसे बलती होगी, ठीक है, student, वो अलहमदुलिल्ला, वो complete हो गई है, ठीक है, तो अगर in questions के regarding कोई भी problem हो, तो बिलकुल without any hesitation, आप बिलकुल उसे राप्ता कर सकते हैं, तो जहां तक हो सका, मैं बिलकुल आपको entertain करूँगा, और आपके further जो है, curious हैं, उनको resolve करने के कोशिश करू क्यों हैं में दोबारा नहीं होगी, इंशालला ताला, ठीक है, अब इंशालला मुलाकात होगी, economics में, इंशालला ताला, क्योंकि मैं economics भी पढ़ाता हूँ, ठीक है, मैं यह नहीं कर आप बिलकुल मेरे से पढ़े हैं, सिर्फ आप कोई just inform कर रहा हूँ, कि CAF 2 economics भी मैं पढ रहा होता हूँ, ठीक है, तो होपस हो, कुस student से CAF 2 में अब जोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए, अपना बहुत ख्यार रखिए,